जोड़ों में दर्द होना एक आम समस्या होती जा रही है। जोड़ों में जब भी दर्द होता है पेशेंट को तो बहुत सारे प्रॉब्लम पेशेंट को होती है। इवन अगर किसी की उम्र 60 साल से ज़्यादा है तो उनको जोड़ों में दर्द होने की समस्या धीरे-धीरे बढ़ जाती है। जोड़ों में दर्द में कई सारे प्रॉब्लम्स होती हैं। गठिया होता है या गठिया बाय कई लोग इसे कहते हैं, अर्थराइटिस इसे इंग्लिश में कहा जाता है। कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो बेसिकली ये होता क्या है और आज इसके बारे में हम बहुत अच्छे होम्योपैथिक दवाओं के बारे में समझेंगे, कौन सी कौन सी दवाएं आप इसमें ले सकते हैं। सो हेलो एवरीवन, मैं doctor Lokendra B H M S from Gwalior, Madhya Pradesh. आज आप सभी के साथ में जोड़ों में दर्द का इलाज हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं गठिया या कहीं कि जोड़ों में दर्द क्यों होता है। देखिए, ऑस्टियोआर्थराइटिस एक कॉमन प्रॉब्लम होती है, कॉमन बीमारी होती है और इस स्थिति में क्या होता है, Joints हमारे जो होते हैं उनके जस्ट नीचे, यानी कि जो हमारा ये जॉइंट बन गया और इस जॉइंट के आसपास जो होगा, चारों तरफ जो होगा, एक कार्टिलेज लगा होता है और इस कार्टिलेज के अंदर एक फ्लूइड होता है जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये साइनोवियल फ्लूइड जो होता है धीरे-धीरे कम होता जाता है। अब कम कैसे होता है, जब हमारा कार्टिलेज जो होगा, कार्टिलेज जब धीरे-धीरे ख़त्म होने स्टार्ट हो जाएगा, घिसना स्टार्ट हो जाएगा या ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगा, तो उसके अंदर जो साइनोवियल फ्लूइड है वो धीरे-धीरे कम होना स्टार्ट हो जाएगा। जब साइनोवियल फ्लूइड कम होगा तो उसके अंदर जो गैप होता है, जैसे मान के चलिए अभी केवल इतना गैप है, वो धीरे-धीरे धीरे-धीरे पूरा कम हो जाएगा। तो जब भी हम चलेंगे फिरेंगे तो ये आपस में टकराएंगी हड्डियाँ। जब ये हड्डियाँ टकराती हैं, इस कंडीशन को हम ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं। जब ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या होती है पेशेंट को तो कई सारी समस्याएं, कई सारे प्रॉब्लम्स, कॉम्प्लिकेशंस मरीज को बनते हैं। जैसे Joints में कोहनी में दर्द होना, रिस्ट जॉइंट में दर्द होना, नी जॉइंट में दर्द होना, टखनों में दर्द होना, छोटी-छोटी उंगलियों में कई बार दर्द होना स्टार्ट हो जाता है, तो पेशेंट को बहुत तकलीफ होना स्टार्ट हो जाती है। अब अगर ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो बेसिकली आप क्या ट्रीटमेंट ले सकते हैं और क्या सिम्टम्स होते हैं, तो देखिए इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो ठंडी जगह पर जाने से ज़्यादा बढ़ जाते हैं, चावल खाने से बढ़ जाते हैं, ठंडी चीज़ें, बादी वाली चीज़ें होती हैं उनको खाने से बढ़ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो साइनोवियल फ्लूइड है वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, उसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स पेशेंट को आना स्टार्ट हो जाती हैं और कई तरह के सिम्टम्स मरीज को देखने को मिलते हैं। गर्माहट से, गर्म सेकाई से उस मरीज को आराम मिलता है, या कई सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको सुबह सुबह उठने पर बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाती है, तो कई सारे सिम्टम्स आपको मिलेंगे। अगर बात करें कि इसे कैसे ठीक किया जाए, इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट क्या है, कैसे होम्योपैथिक दवाओं से आप इसे ठीक कर सकते हैं, तो देखिए सबसे पहले मेडिसिन आपको लेनी है अर्जेंटम नाइट्रिकम, दूसरी मेडिसिन आपको लेनी है ब्रायोनिया, तीसरी मेडिसिन आपको लेनी है अर्निका, चौथी मेडिसिन आपको लेनी है कॉस्टिकम, पांचवी मेडिसिन आपको लेनी है लिडमपाल। ये पांचों मेडिसिन्स को, पांचों दवाओं को आप एक बराबर की क्वांटिटी में लेके आइए और मदर टिंचर फॉर्म में लेके आइए। जब आप मदर टिंचर फॉर्म लेके आएंगे तो उसके बाद में आपको ये दवाएं एक बड़े बॉटल में मिक्स कर लेनी है और मिक्स करने के बाद इसे अच्छे से एक ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर ज़्यादा धूप नहीं हो, जहाँ पर ज़्यादा ठंडक नहीं हो, ऐसी जगह पर इसे रखें। आप जब भी आप इसे उपयोग करें तो आप इसे मिक्स करें अच्छे से, उसके बाद ही इसे यूज करें। तो आप पेशेंट को कैसे दे सकते हैं वो समझिएगा। पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर, पंद्रह बूंद शाम को आप मरीज को दे सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। इसके साथ में आप कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स मेडिसिन लेके आइएगा, उसके अंदर भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। ये दोनों दवाएं एक साथ चलाइएगा। अगर कहीं हड्डी में स्पोर है तो कैलकेरिया फ्लोर बहुत अच्छा उपयोगी है। और साथ ही साथ ऐसे पेशेंट्स जिनको Joints में इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, या उनको दर्द बहुत ज़्यादा होता है, लिडम पाल जो होता है वो फ्लूइड, साइनोवियल फ्लूइड को बढ़ा देता है और इन्फ्लेमेशन को भी कम करता है। अर्निका मोन्टाना भी इन्फ्लेमेशन को कम करता है, दर्द को कम करता है। तो इस प्रकार से दवाइयाँ जो होती है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया है। इसकी मदद से आप काफ़ी हद तक पेशेंट की समस्या को ठीक कर सकते हैं और आप इसे यूज कर सकते हैं। अब अगर बात करें कितने दिन तक लेनी है तो ध्यान रखिएगा, पहला एक महीना आपको ये दिन में तीन बार लीजिएगा, सुबह दोपहर एंड शाम को। जिनकी उम्र पचास साल से ज़्यादा है उनको ये समस्या हो रही है तो, अगर जिनकी उम्र बीस साल से ज़्यादा है उनको ये दिक्कत हो रही है तो पंद्रह बूंदें वो चार बार भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आधे कप पानी में आपको ये पंद्रह बूंदें डालनी है और आपको ये पी लेना है। पंद्रह बीस मिनट पहले आपको दवाई लेने के कुछ नहीं लेना है और दवाई लेने के पंद्रह मिनट बाद भी इसको कुछ भी आपको सेवन नहीं करना है, चाहे वो कुछ भी हो, खाना हो, कोई स्मेल वाली चीज़ हो, कुछ भी नहीं खाना है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। साथ ही साथ रूटा और रस्टॉक्स दोनों मेडिसिन्स आप थर्टी थर्टी पोटेंसी में लेके आइएगा, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम को, दोनों में दवाइयों का लीजिएगा। आप इसे मिक्स करके भी ले सकते हैं। आप देखेंगे इनक्रेडिबल रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और आपके Joints में दर्द की जो समस्या है, जो आपको गठिया है या आपको जोड़ों में दर्द रहता है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखेंगे और आप समस्याओं को दूर कर सकते हैं। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।